हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे tandoori naan roti घर पर ही बहुत आसानी से Bina tandoor और Bina oven के। हमने यहाँ पर दो कप मैदा लेना है। मैदे को हमने छान लिया है, इसमें बिल्कुल भी गुड़ी नहीं है। देखिए दो कप हमने यहाँ मैदा ले लिया है। अब हम इसका घोल तैयार कर लेते हैं जिससे हमें बैटर बनाना है इसका। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ एक मग दूध लिया है। अब हम इसमें वन टीस्पून भरकर यीस्ट ऐड करनी है। आप चाहे तो इसमें बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास यीस्ट नहीं है तो। नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है इसमें। और हम हाफ टी स्पून हम शुगर पाउडर ऐड कर देना है और अच्छी तरह से इसको हमें मिक्स करना है, जिससे सारा दूध में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया। अब हम इसमें एक चम्मच भरकर बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करना है। देखिए रिफाइंड हमने ऐड कर देना है और इसका हमें घोल बहुत ही अच्छी तरह से तैयार करना है। देखिए फ्रेंड्स, इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है दूध में। अब हम इस आटे का डो तैयार करेंगे। इसी घोल से हमें आटे का डो तैयार करना है। देखिए फ्रेंड्स, अब हमें थोड़ा थोड़ा घोल डालना है और आटे का हमें डो तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी रोटी बनकर तैयार होगी। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पर ही बहुत आसानी से tandoori naan बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमें बहुत ही अच्छी तरह से इसका डो तैयार कर लेना है। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स घर पर ही। देखिए बहुत अच्छी तरह से हमारा डो तैयार हो गया है। देखिए फ्रेंड्स, और डो को हमें तैयार करके हमें दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देना है ढककर, जिससे हमारा डो बहुत ही अच्छी तरह से तंदूरी का रोटी का तैयार हो जाए। इसको हमें ढककर रख देना है दो से तीन घंटे के लिए, जिससे क्या होगा, हमारा डो बहुत ही अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, दो घंटे बाद हम एक चेक कर लेते हैं, हमारा तंदूरी रोटी का डो बहुत ही अच्छी तरह से तैयार हो गया है। अब हम इसकी लो, लोइयाँ बना लेते हैं और लोइयाँ बनाकर हम दस मिनट के लिए और छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरह से आटा फूल गया है। लोइयाँ हमने बना ली है, इसको हम दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं अलग। देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए, अब हम इसकी रोटी तैयार कर लेते हैं। हमने यहाँ एक चकला लिया है, पटरा लिया है, यानी इसको हम रोटी बनाएँगे। इस पर हम एक लोई उठाई है हमने इसको अच्छी तरह से। इसके ऊपर हम गार्निश के लिए धनिया लगाएँगे थोड़ा सा और हम कलौंजी का सीड्स ऐड करेंगे इसके ऊपर। देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा हमने यहाँ हरा धनिया लगा दिया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा कलौंजी के सीड्स ऐड करने हैं।
और अब हम इसका रोटी का आकार बना, बड़ा कर लेते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से इसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ एक लोहे का तवा लिया है, इस पर थोड़ा पानी ऐड किया है और हम इस पर रोटी लगा देते हैं। रोटी के फ्रेंड्स निचले हिस्से पर पानी लगा लेना है। इससे क्या होगा, रोटी हमारी उतरेगी नहीं तवे पे से। देखिए इस तरह से हमने रोटी लगा दी है। रोटी के निचले हिस्से में पानी लगाना ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरह से हमारी रोटी फूल गई है। अब हम इसको सेक लेते हैं। हमें तवा फ़ौरन ही उल्टा कर देना है और हमें धीमी आंच पर थोड़ा थोड़ा करके रोटी को सेक लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी रोटी बहुत ही अच्छी तरह से सिक गई है। अब हम इसको उतार लेते हैं और बहुत ही अच्छी क्रिस्पी हमारी तंदूरी रोटी बनकर तैयार है बिना oven के। बहुत ही अच्छी तरह से देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए फ्रेंड्स और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ Shibu kitchen को फॉलो कीजिए और तंदूरी रोटी ज़रूर बनाइएगा।